जैशिवराम आज होली है तो सबसे पहले आपको सभी को होली की हार्दिक सुबकामना है होली के विशाय में एक कथा सारा संसार जानता है वो है प्रलाद भक्त की कथा एक छोटे से बालक प्रलाद के ऊपर अत्याचार इतने हुए उस जमाने में कि उसको जलाने की तैयारिया कर ली होली का स्वयम प्रलाद को अगनी में लेके बैठी हिरना कषप की ये विचार दारा थी कि ये प्रलाद जो मेरे सत्रु का सुबरन करता है इसका अंत हो तो उसका आंत करने के लिए हिरना कषप ने अपनी बैन होली का की गोदी में प्रलाद को बिठाया और अगनी में उनको नश्ट करने की युजिना थी पर भगवत करपा ऐसी थी होली का ही जल गई और प्रलाद का कुछ नहीं बिगड़ा तो इससे एक बात इसपश्ट हो गई कि अच्छाई जो प्रलाद के रूप में थी उसका कुछ ने बिगड़ा और अत्याचार और बुराई के रूप में जो हुली का हिरना कषप थे उनका ही सब बिनास हुआ तो आज के दिन हम जो साल बर में एक दूसरे से एरिसा वेर राग दूस पालते हैं उनको जलाना ही एक होली है उनको त्यागना ही एक होली का एक सुत्र है पूरे साल बर में जो जो मन मुटाप होते हैं, आइत-साइब बढ़ती हैं उनको आज के दिन हमें भूर जाना चाहिए यह होली का एक प्रफीक है होली हमको एक साफ सुत्रसंदेश देती है कि जो पीछे जो भी बाते होली सब को भूर जाना चाहिए और हमको एक नई होली के साथ रंगों के साथ रंगोली होली मनानी चाहिए सब बहरबाब भूलकर एक दूसरे से गले मिलकर और आज के दिन हमको यह सब बाते नए जीवन के लिए तैयार करनी चाहिए यही होली का एक सुत्र है झाल